An athlete is given 100 gram of glucose for energy. This is equivalent to 800 kg of energy. देखिए ये गिवन है कि एक एथलीट है और उसको 100 ग्राम ऑफ़ ग्लूकोज दिया जाता है बेसिकली एनर्जी फॉर्म में, है ना। 100 ग्राम ऑफ़ ग्लूकोज की इन्होंने बोला है is equals to 18 kilo joule of energy ये गिवन है। The 50% of this energy is gained in utilizing energy gained is utilized by the athlete for sporting activities. आधी एनर्जी वो स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स खेलने में हो जाता है। Okay, in order to avoid storage of energy the weight of extra water he would need to perspire is. देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन इसको समझिए। ग्लूकोज है, ग्लूकोज जब आपका बर्न होगा तो C six H twelve O six burn क्या होगा, ऑक्सीजन से रिएक्शन पे सिक्स ओ टू, तो रिएक्शन क्या बन जाएगी six C O two plus six H two. अब इसमें ये ध्यान रखिएगा इस, ये गैस हो गई आपकी, ये गैस है, ये लिक्विड है। सो सो बेसिकली क्या कह रहा है वो कि जो आधी जो एनर्जी थी 1800 से मिला, 1800 में से वो आधी उसने प्लस यहाँ एनर्जी भी होता है ना, जो अठारह में से 900 किलो जूल तो उसने यूज कर ली अपनी, ठीक है। अब जो 900 किलो जूल एनर्जी बची, क्योंकि 50 परसेंट कही थी इन्होंने, 900 किलो जूल जो एनर्जी बची वो इसमें वाटर की फॉर्म में स्टोर हो रही है। अब उसे आ, क्या करें, in order to avoid storage of energy the weight of extra water he would need to perspire is. वो पूछा है कि इस वाटर का कितना वेट होगा कि उसको लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट कर दे, बेसिकली पसीने के फॉर्म में उड़ा दे। एनर्जी मुझे कुछ नहीं स्टोर करनी है, 100 किलो जूल, अठारह सौ किलो जूल या 100 ग्राम जो ग्लूकोज मिला था, आधा मुझे स्पोर्ट्स में खर्च करना है और आधा मुझे पसीने में या उड़ाना है, ठीक है, स्टोर कुछ नहीं करना है। ये क्वेश्चन है बेसिकली। ओके, इतना समझ में आया गाइस। अब एक बात देखिए आप कि एनर्जी जो प्रोवाइड की गई है ग्लूकोज के फॉर्म में जो एथलीट को, वो है आपकी 1800 किलो जूल, ठीक है। और energy utilised in sporting activities क्या होगी, 50 परसेंट ऑफ 1800 यानी 900 किलो जूल। सो एनर्जी जो लेफ्ट हुई, एक्सिस क्या है एनर्जी अभी मेरे पास बची हुई 1800 minus 900, okay, so 900 kilo joule energy बची। अब जो एंथैल्पी ऑफ इवेपोरेशन है वाटर की वो 45 किलो जूल पर मोल है, यानी जो मैंने आपको बताया था कि जो एक्स्ट्रा एनर्जी हुई ये वो इस वाटर की फॉर्म में निकलना है, वाटर से बेसिकली इवेपोरेट होना है। इन्होंने कहा है कि जो 45 किलो जूल एनर्जी है वो पर मोल निकल रही है। पर मोल देखिए 45 जो किलो जूल एनर्जी है वो रिक्वायर होती है वन मोल ऑफ वाटर को इवेपोरेट करने में, ठीक है, वन मोल वाटर को इवेपोरेशन में। या मैं ये कह दूँ कि वन मोल का मतलब 18 ग्राम, 18 ग्राम की मॉलिक्यूलर मास उसका 18 ग्राम हो गया, ठीक है। तो वाटर को इवेपोरेट करने में 45 kilo joule energy, okay. So one kilo joule energy को इवेपोरेट कितने में होगा, 18 अपॉन 45। तो मैं ये क्या कहूँगा कि जो 900 बचा मेरा 900, तो 900 किलो जूल एनर्जी को इवेपोरेट करने में यानी 18 अपॉन 45 इंटू 900, राइट। और ये क्या हो जाएगा आपका 360, करेक्ट। तो 360 ग्राम्स बेसिकली आपको जो वाटर होगा उसको इवेपोरेट करने में यूटिलाइज होगा। तो weight of extra water he would need to perspire is 360 gram. I hope guys आपको एक कंसेप्ट पूरा समझ में आया होगा।